नमस्कार, आप देख रहे हैं Beyond Borders और मैं हूं Anuj. दुनिया में अगर सबसे अविश्वसनीय देशों की कोई सूची बनाई जाए तो उसमें निश्चित ही अमेरिका का स्थान सबसे ऊपर होगा। अमेरिका फर्स्ट के नाम पर जिस महान धोखेबाजी के चरमोत्कर्ष पर फिलहाल अमेरिका दिखता है, असल में उसके वहां पहुंचने के पीछे आम अमेरिकियों की कोई भूमिका नहीं है, बल्कि यह सब वहां के सड़े हुए लेफ्ट लिबरल समाज की वजह से है। यह वो समाज है जो कानून, लोकतंत्र और बराबरी का झूठा और भ्रामक नारा देकर अपने लोगों का तो खून चूसता ही है, अपनी ताकत के नशे में पूरी दुनिया को हाँकता रहता है। यूं कहें कि हाँकता था तो ज्यादा ठीक रहेगा, रस्सी तो कब की जल चुकी है, बस ऐंठन बचा रह गया है। आज अगर दुनिया अमेरिकी साये से बचना चाहती है तो उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ उसकी अविश्वसनीयता है। अमेरिका के पाखंडी वामपंथियों ने दुनिया को तबाह करने में कोई कसर बाकी नहीं रखी। बाइडन ने तो जैसे ठान ही लिया है कि मुझे दोबारा प्रेसिडेंट नहीं बनने दिया तो मैं आने वाले किसी भी प्रेसिडेंट के लिए अमेरिका में कुछ भी अच्छा नहीं छोड़ूंगा, सब गुड़ गोबर कर दूंगा। बाइडन और पाखंडी गठजोड़ का पागलपन बदस्तूर जारी है और पूरी दुनिया में जारी है। दोस्तों, Beyond Borders का ये एपिसोड बहुत दिलचस्प होने जा रहा है, इसे अंत तक देखें, लाइक करें, शेयर करें और अपनी बात भी कमेंट बॉक्स में रखना ना भूलें। आज के एपिसोड में हम जानेंगे कि अमेरिका कैसे भारत और इजराइल के सामने गड्ढा खोदने में लगा है, कैसे America CNN, Washington Post, New York Times जैसे propaganda अखबारों का इस्तेमाल भारत और इजराइल को अपनी मर्जी से हाँकने के लिए कर रहा है, कैसे अमेरिका जॉर्जिया मेलोनी के खिलाफ मोसाद की जासूसी का propaganda खड़ा करके यहूदियों के खिलाफ पश्चिमी देशों में anti-Semitic माहौल बना रहा है। हम यह भी जानेंगे कि आधारहीन तथ्यों के आधार पर अमित शाह का नाम कनाडा के खालिस्तानियों की हत्या के पीछे घसीटने के मामले को भारत ने किस तरह गंभीरता से लिया है और कनाडा को किस तरह चेताया है। बिल्कुल to the point. BRICS effect भी देखेंगे, भारत किस मामले में दुनिया के टॉप चार देशों में शामिल हुआ। लगे हाथ यह भी जानेंगे कि चीन ने CPEC पर पाकिस्तानियों को सिर्फ ना नहीं कहा, बल्कि उन्हीं के देश में जमकर धोया भी। चीन ने वाहिद मुल्क को उसकी औकात बताई और यह भी जानेंगे कि पाकिस्तान में हिंदुओं के बाद कौन सा जातीय समूह कट्टरपंथियों के शिकार का नया बकरा है। तो चलिए शुरू करते हैं। पिछले दिनों Washington Post ने कनाडा के उप विदेश मंत्री डेविड मॉरिसन के हवाले से खालिस्तानी आतंकियों की गैंगवार में हुई हत्या मामले में गृह मंत्री अमित शाह का नाम लीक कर दिया था।
बाद में अमेरिकी प्रोपेगेंडा के तहत कनाडाई मंत्री ने खुद बताया था कि अमित शाह का नाम अखबार को उसी ने दिया था, जबकि कनाडा दो चीजें कर रहा है लगातार। एक यह कि उसने जो भी आरोप भारत पर लगाए वह फाइव आईज से मिले इनपुट के आधार पर लगाए थे। दूसरा यह कि भारत ने जब भी सबूत मांगा, कई बार सबूत मांगा, तो कनाडा ने कहा कि उसके पास सबूत नहीं है। साफ है कि यह बाइडेन प्रशासन और कनाडा की मिली भगत है जो भारत पर आधारहीन आरोप लगाकर धमकाने की लगातार कोशिश कर रहा है। पूरे मामले को भारतीय विदेश मंत्रालय ने बहुत गंभीरता से लेते हुए कनाडा की गाल पर तगड़ा तमाचा जड़ा है, जिसकी गूंज पूरी दुनिया में सुनाई दे रही है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता randhir jaiswal ने आधारहीन तथ्यों पर, आधारहीन आरोपों पर कड़ी प्रतिक्रिया में कहा कि 29 अक्टूबर को एक नोट देकर अमित शाह के खिलाफ निराधार और बेमतलब की टिप्पणियों पर कड़ी आपत्ति जताई गई थी, लेकिन आधारहीन आरोपों का सिलसिला रुक नहीं रहा। कनाडा ने जानबूझकर भारत की छवि को खराब करने और दूसरे देशों को प्रभावित करने की एक रणनीति के तहत अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में निराधार आरोप लीक किए थे। कनाडा वाणिज्य दूतावास के अफसरों की ऑडियो वीडियो निगरानी कर रहा है और ये तमाम चीजें दोनों देशों के द्विपक्षीय रिश्तों के लिए ठीक नहीं है। यह राजनयिक समझौतों का सरासर उल्लंघन है। भारतीय विदेश मंत्रालय ने सीधे तो नहीं मगर संकेतों में कनाडा को एक उग्रवादी और असुरक्षित देश करार दिया और कहा कि तकनीकी बातों का हवाला देकर कनाडाई सरकार इस तथ्य को वाजिब नहीं ठहरा सकती है कि वो भारतीय अधिकारी उत्पीड़न और धमकी के काम में शामिल हैं। हमारे राजनयिक और वाणिज्य दूतावास कर्मी पहले से ही उग्रवाद और हिंसा के माहौल में काम कर रहे हैं। हुले लुइया खालिस्तानियों को खुश करने, उनका वोट हासिल करने और पंजाब में उनके जरिए ईसाइयत और नशीली दवाओं का कारोबार करने के लिए कनाडा भारत के खिलाफ रोज कुछ ना कुछ कर ही रहा है। कनाडा में भारतवंशी खालिस्तानी आतंकियों से अपनी सुरक्षा को लेकर डरे हुए हैं। खालिस्तानियों के अलावा भी भारत के कई आपराधिक गिरोह इस वक्त कनाडा में मौजूद हैं। दुनिया भर में भारतीय विदेश मंत्रालय के जवाब को बहुत कठोर माना जा रहा है। कनाडा जो भारत के साथ खिलवाड़ कर रहा है, तमाम चीजें उसके खिलाफ जा सकती हैं। पूरी दुनिया इस बात को जानती है कि कनाडा अमेरिका के ग्लोबल अपराधियों की शरणस्थली है, आतंकियों का स्वर्ग है। भारत के कई गिरोह कनाडा की धरती से अपना आपराधिक साम्राज्य चलाते हैं और भारत ने उसे डोजियर भी दे रखा है, जिसका अब तक कोई जवाब नहीं आया।
पूरी दुनिया जानती है। किसी को बताने की जरूरत नहीं कि कनाडा यह सब कुछ किसके इशारे पर कर रहा है। मकसद सिर्फ भारत का लगातार ऊंचा उठता कद है जो कुछ पश्चिमी देशों को हजम नहीं हो रहा है। कोविड के बाद बाइडेन प्रशासन को लगा था कि भारत तबाह हो जाएगा। पश्चिमी देश तो भारत को वैक्सीन तक देने को तैयार नहीं थे, लेकिन भारत ने वैक्सीन बनाई, दुनिया को भी दिया। गलवान में जब चीनी सेना भारत के साथ झड़प में सामने आया, तब भी बाइडन को यकीन हो गया था कि भारत अब उसकी चंगुल में फंस चुका है, निकलकर कहां जाएगा। मगर ऐसा हुआ नहीं। शायद नियति को भी कुछ अलग ही मंजूर है। ब्रिक्स समिट से पहले एक पर एक ऐसी खबरें निकल के सामने आ रही हैं जो भारत से पश्चिमी देशों की ईर्ष्या को और बढ़ाने वाली साबित हो सकती हैं। दोस्तों, भारत दुनिया की पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था तो है ही, अब फॉरेक्स रिजर्व के मामले में भी दुनिया के चार बड़े देशों में शामिल हो गया। इस वक्त भारत के पास दुनिया का चौथा सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा भंडार है। यह पहली बार है जब भारत का मुद्रा भंडार सात सौ चार दशमलव आठ सौ पचासी बिलियन डॉलर के ऑल टाइम हाई पर है। विदेशी मुद्रा भंडार के मामले में भारत का रिजर्व साल भर के लिए है, यानी भारत साल भर के लिए चिंता मुक्त है। सर्वाधिक विदेशी मुद्रा भंडार के मामले में भारत से आगे चीन, जापान और स्विट्जरलैंड ही है। इस वक्त बाइडन प्रशासन और कनाडा भारत को अलग-अलग तरह की सूचियों में डाल रहे हैं। झूठे आरोप लगाकर कंपनियों को ब्लैकलिस्ट किया जा रहा है, असुरक्षित देशों की सूची में डाला जा रहा है, भोंपू अखबारों के जरिए प्रपंच फैलाया जा रहा है। अखबारों के जरिए जो चीजें रची जा रही हैं, जो प्रपंच फैलाया जा रहा है, उसमें साफ-साफ दिख रहा कि बाइडन की नियति और नीति इजराइल के मामले में भी ठीक नहीं है। बिल्कुल भारत जैसा पैटर्न नहीं नजर आ रहा। अमेरिका में लिबरल समाज इजराइल का लगातार विरोध कर रहा है। बाइडन प्रशासन मीडिया के जरिए इजराइल के खिलाफ, यहूदियों के खिलाफ anti-Semitic माहौल बनाते हुए दिख रहा है, propaganda फैला रहा है। अमेरिका में यहूदियों के खिलाफ धार्मिक हिंसा के सबसे ज्यादा मामले दर्ज होते हैं। जाहिर है कि बाइडन प्रशासन के ताजा अभियानों से यहूदियों की परेशानी अमेरिका और पश्चिमी देशों में और ज्यादा बढ़ सकती है। वामपंथियों और इल्हान उमर जैसे कट्टरपंथियों और बराक ओबामा जैसे नेताओं का लंबे वक्त से दबाव है कि बाइडन प्रशासन इजराइल को हमास के खिलाफ कार्रवाई से रोके। चुनाव में लिबरल्स के वोट पाने के लिए अमेरिका इजराइल को गजा में कार्रवाई से लगातार मना कर रहा था। अमेरिका नहीं चाहता था कि जंग गजा से बाहर निकल के जाए, लेकिन अब इजराइल की जंग लेबनान, सीरिया और इराक की सीमा तक पहुंच चुकी है। लेबनान के कोस्टल एरिया में हथियारबंद इजरायली नेवी के भी पहुंचने के दावे सामने आ रहे हैं। इस बीच इटली में मोसाद पर जॉर्जिया मेलोनी और दूसरे कुछ नेताओं की एक कंपनी के जरिए डेटा निकालने के, जासूसी करने के आरोप लगे हैं। आरोप लग रहा कि इन सबके पीछे मोसाद के जासूस हैं। चार लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है और कई लोग जांच के लिए, जांच के तहत रडार पर हैं। निश्चित ही इस घटना से भी दूसरे देशों में इजराइल के खिलाफ नकारात्मक माहौल बनेगा। इससे पहले ईरान पर इजरायली हमले की योजना को लीक करने का मामला सामने आया था, जिसे अमेरिका ने ही किया था, ताकि इजराइल ईरान पर कोई हमला ना करे, जिससे जंग की आंच अमेरिका तक पहुंचने का खतरा कम किया जा सके। अमेरिकी मीडिया इजराइल और भारत के खिलाफ जोर शोर से प्रोपेगेंडा चला रहा है और अमानवीयता का चित्र खींच रहा है। इसमें गजा में लड़ने वाले इजरायली सैनिकों के हवाले से ऐसी रिपोर्ट्स छापी जा रही हैं जिसमें बताया जा रहा कि कैसे गजा में अभियान पर गए आईडीएफ के तमाम जवानों ने सड़कों पर बड़ी मात्रा में इंसानी मांस और खून देखने के बाद मांसाहार से घृणा कर ली। युद्ध की विभीषिका से उन, उनकी मानसिक क्षमता प्रभावित हुई है। अभी CNN ने शनिवार को एक ताजा ताजा प्रकाशित हुई रिपोर्ट में बताया कि लेबनान में इजराइल ने कम से कम 19 अस्पतालों के नजदीक भीषण बमबारी की। असल में यह रिपोर्ट भी इजराइल के अमानवीय चेहरे को उजागर करने वाली ही मानी जाएगी। बिल्कुल ऐसा ही प्रोपेगेंडा इजराइल के खिलाफ ईरान और हमास का मीडिया भी लगातार चला रहा है। अब तक इस तरह की दर्जनों रिपोर्ट्स सामने आ चुकी हैं। अमेरिका में आए दिन युद्ध विरोधी प्रदर्शन हो रहे हैं और उसमें अच्छी खासी भीड़ भी जुट रही है। यहां तक कि अमेरिका में इजराइल के खिलाफ रिपोर्ट करने वाले पत्रकारों को अभी कुछ महीने पहले ही सम्मानित भी किया गया था, जिसमें रोमन मैग्सेसे पाने वाले भारतीय टीवी के एक पूर्व एंकर भी वहां शोभा बढ़ाने पहुंचे थे। जाहिर है कि ये सारे प्रयास इजराइल को दुनिया से अलग थलग करने, उसे कंट्रोल करने के लिए, उसे नियंत्रित करने के लिए एक दबाव की तरह ही हैं। लेकिन इजराइल किसी की सुन नहीं रहा है। अमेरिका और इजराइल की तनातनी को आप ऐसे भी समझें कि अभी हाल ही में इजराइल की संसद ने एक प्रस्ताव पास कर यूएन की संस्था यूएनआरडब्ल्यूए को इजराइल में काम करने से बैन कर दिया। इजराइल का आरोप है कि हमास के आतंकी संस्था में काम कर रहे थे और अब इसके काम करने की इजराइल में कोई जरूरत नहीं है। असल में इजराइल की जंग की वजह से अमेरिका में डेमोक्रेट्स पर बहुत ज्यादा दबाव है, लिबरल्स का, वामपंथियों का। वाशिंगटन पोस्ट ने शनिवार को प्रकाशित एक रिपोर्ट में बताया कि कैंपेन के आखिरी दिनों तक कमला हैरिस को गजा में इजरायली कार्रवाई के गुस्से का सामना करना पड़ा। जो इजरायली कार्रवाई हो रही है उसको लेकर के लोग नाराज हैं। कमला हैरिस डेमोक्रेट उम्मीदवार हैं और अमेरिका में डेमोक्रेट की ताकत लिबरल वामपंथी समाज के साथ वहां के मुस्लिम मतदाता हैं जो ज्यादातर अफ्रीकन मूल के हैं। लोग इंटरनेट पर कह भी रहे हैं कि किसी तरीके चुनाव में वापस आने के लिए बाइडेन प्रशासन जाने अनजाने यहूदियों के खिलाफ एंटीसेमिटिक माहौल बना रहे हैं। शेक्सपियर की मर्चेंट ऑफ वेनिस में शाइलक के एक काल्पनिक चरित्र के बाद समूचे यूरोप में यहूदियों की हत्याएं हुई थी। जर्मनी में नरसंहार तो यहूदियों के खिलाफ हिंसा की सबसे क्रूरतम ऊंचाई थी। अमेरिका की इन्हीं धोखेबाजियों की वजह से दुनिया के तमाम देश उससे लगातार दूर होते जा रहे हैं। लेकिन अमेरिका भारत के खिलाफ, इजराइल के खिलाफ, रूस के खिलाफ, चीन के खिलाफ अल्पसंख्यकों के उत्पीड़न, मानवाधिकारों का मामला उठाकर पर्यावरण को नुकसान पहुंचाने जैसे नाना प्रकार के प्रोपेगेंडा चला रहा है। जिस पाकिस्तान में लादेन बैठा था, अमेरिका भारत को चिढ़ाने के लिए उसी पाकिस्तान से दोस्ती बढ़ा रहा है और वह पाकिस्तान पर इतना भरोसा करता है कि अपने यहां आने वाले पाकिस्तानी मंत्रियों को छोड़िए, प्रधानमंत्री तक के कपड़े उतारकर चेकिंग करता है और उन्हें उनकी औकात बताता है। अब चीन भी पाकिस्तान को उसी की हैसियत से डील कर रहा है। ताजा मामला बहुत मजेदार है। चीनी एम्बेसडर ने पाकिस्तान में ही पाकिस्तान के विदेश मंत्री की जमकर सार्वजनिक रूप से इज्जत उतारी। पाकिस्तानी अखबार द ट्रिब्यून इसे दुर्लभ घटना बता रहा है। घटना पिछले हफ्ते मंगलवार की है, जिस, जिसका खुलासा शनिवार को हुआ। यह ब्रिक्स के बाद का साइड इफेक्ट है। चीन ने साफ-साफ कह दिया कि CPEC को तो पाकिस्तान भूल जाए। असल में चीनी एम्बेसडर जियांग जायदोंग पिछले हफ्ते मंगलवार को पाकिस्तान में पहुंचे थे। वे पाकिस्तान में चाइना एट 75 प्रोग्राम में शामिल होने के लिए पहुंचे थे। इसी प्रोग्राम के दौरान उन्होंने दो बार हस्तक्षेप किया। एक बार तो उप प्रधानमंत्री इसहाक डार के बोलने से पहले उन्होंने अपनी बात रखी और एक बार जब डार बोल रहे थे उस दौरान उन्होंने हस्तक्षेप किया। इसहाक ने जब कहा कि चीन जहां सुरक्षा मामले गंभीर होते हैं वहां अपने कर्मचारियों को नहीं भेजता, एक आपका देश यानी पाकिस्तान अपवाद है। इसहाक चीन के जरिए असल में यह बताना चाहते थे कि चीन की नजर में पाकिस्तान किस तरह का देश है, पाकिस्तान की क्या अहमियत है। चीनी राजदूत ने तुरंत हस्तक्षेप किया। चीनी राजदूत ने डार को साफ किया कि चीन पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर यानी CPEC में सबसे बड़ी बाधा सुरक्षा चिंताएं हैं और बिना सुरक्षित और शांत माहौल के कुछ भी हासिल नहीं किया जा सकता।
चीन ने साफ कर दिया कि पाकिस्तान फिलहाल CPEC को भूल ही जाए। चीन ने पाकिस्तान की जमीन पर ही सरेआम जिस तरह से बखिया उधेड़ी, समूचे पाकिस्तान में सियापा छाया हुआ है और माना जा रहा कि अब CPEC पर काम शुरू नहीं हो पाएगा। कई लोग इसे ब्रिक्स के नए बन रहे गठजोड़ का असर भी मान रहे हैं। चीन के कर्मचारियों पर पाकिस्तान में अब तक ना जाने कितनी मर्तबा हमले हुए हैं, कई चीनी कर्मचारियों की मौत हुई है। समूचा पाकिस्तान इस वक्त आतंकियों के कब्जे में है, या किसी को बताने की जरूरत नहीं। पाकिस्तान में धार्मिक रूप से अल्पसंख्यक समूहों को आतंकी और मजहबी कट्टरपंथी लगातार निशाना बना रहे हैं। हिंदू, ईसाई और अहमदिया समुदाय के बाद अब शियाओं को नया टारगेट बनाया जा रहा है। पाकिस्तानी समाज में शिया विरोधी भावना पहले से ही बहुत खतरनाक स्तर पर देखी गई है। यह उस पाकिस्तान का हाल है जिसका निर्माण करने वाला मोहम्मद अली जिन्ना खुद भी एक शिया मुस्लिम था। पाकिस्तान में शियाओं के खिलाफ सिपाह ए सहाबा नाम का आतंकी संगठन मुहिम चला रहा है और मुहिम में शियाओं को देशद्रोही, हत्यारा और आतंकी करार देने के साथ साथ खुलेआम शियाओं को इस्लाम से निष्कासित करने की अपील की जा रही है। चीन भारत के बीच ब्रिक्स की मीटिंग से पहले जो समझौता हुआ पाकिस्तान में CPEC को लेकर चीन की दो टूक से लश्कर ए तैयबा के हमदर्दों को समझ आ रहा होगा कि भारत और मोदी की क्षमता क्या है। जो लोग भारत और चीन के समझौते पर सवाल उठा रहे हैं उन्हें समझ लेना चाहिए कि भारत और चीन के बीच किस तरह की डील हुई है, भारत चीन समझौते के बीच क्या-क्या डील हुई है। भारतीय सैनिकों ने चार साल तक चीनियों की आंख से आंखें मिलाकर सीमा पर डटे रहे। भारत ने पिछले एक दशक में हिमालय में सीमा पर इंफ्रास्ट्रक्चर का जो ताबड़तोड़ काम किया, चीन के साथ समझौता उसका पहला नतीजा निकल करके सामने आया। चीन को लगा था कि इतनी ऊंचाई पर भारत बिना संसाधन के कैसे पहुंच पाएगा। कांग्रेस की सरकारों ने इसी डर में चीनी सीमा पर इंफ्रास्ट्रक्चर बनने ही नहीं दिया कि कहीं जंग के वक्त चीनी सैनिक उसका इस्तेमाल कर भारत के अंदर तक ना घुस जाएं। लेकिन भारत ने इन्हीं संसाधनों की वजह से रातों रात चीन के खिलाफ सीमा पर बख्तरबंद और मैकेनाइज्ड सेना के साथ एक पूरे स्ट्राइक कोर को गोला बारूद और दूसरे हथियारों समेत वहां पहुंचा दिया, जिसकी उम्मीद चीन को बिल्कुल नहीं थी। चौदह हजार से सत्रह हजार फीट की ऊंचाई पर साठ हजार सैनिकों को चार साल से लगातार रसद पहुंचाई गई, उन्हें वहां टिकाए रखा गया। भारत ने चीन को बता दिया कि जंग उसके लिए कितना भारी हो सकता है।
हालांकि यह बहुत खर्चीला काम था, जंग लड़ने के बराबर ही खर्चीला, बावजूद कि अब दोनों देशों में समझौता हो चुका है, भारत एक अतिरिक्त खर्च से भी बच गया है और अपनी सुरक्षा के लिहाज से दूसरे मोर्चों पर ज्यादा बेहतर तरीके से काम कर सकता है। आज के लिए बस इतना ही। एपिसोड आपको कैसा लगा जरूर बताएं, इसे लाइक करें, शेयर करें, दोस्तों के साथ भी साझा करें। आपने इतना समय दिया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।